Hello and good afternoon to you all. So today we are going to discuss colligative properties. तो कोलिगेट आज हमारा टॉपिक है वो है Colligative Properties. ये नॉन वोलेटाइल्स जो सॉल्यूट्स होते हैं उनका एक कैरेक्टरिस्टिक्स है। ये क्या है कि जब ये जब कोलिगेटिव्स मतलब दो वर्ड से बना है, कॉली और गेटिव, को और लिगेयर, को मतलब टुगेदर, लिगेयर मतलब बाइंड, दो चीज़ें बाइंड होके बनता है। अभी non volatile non volatile solutes का एक प्रॉपर्टी है या कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ये जब बाइंड करते हैं तो ये नेचर को देख के नहीं करता, बल्कि मोलर कंसंट्रेशन को देख के करता है कि उसका नेचर, उस सॉल्यूट का नेचर कैसा है या उस सॉल्वेंट का नेचर कैसा है, वो आयोनिक है, नॉन आयोनिक है, वो सब नहीं देखता। वो सिर्फ मोलर कंसंट्रेशन को देखता है कि कितने मोल्स, कितने मोल्स बाइंड होंगे या कितने मोल्स बाइंड होके कोई सोल्यूशन बनेगा, उसको हम Colligative Properties कहेंगे। तो मेनली हमारे पास जो Colligative Properties होते हैं वो चार कोली, मेनली चार हमारे पास Colligative Properties होती हैं। ये सब हैं कि Colligative Properties ये nature of the nature of the molecule पे डिपेंड नहीं करता, बल्कि मोलर कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। उसमें से हमारा पहला, पहला है relative lowering of vapour pressure, दूसरा है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तीसरा है हमारा डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, और चौथा है हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर। ये जो चार <clears throat> Colligative Properties हैं इनको हम स्टेप बाय स्टेप आप, आप लोगों को डिस्कस करके बताएंगे कि क्या क्या होता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे relative lowering in vapour pressure. अब आप लोगों को पता है जैसे एक नॉन वोलेटाइल और वोलेटाइल सोल्यूशन का, सोल्यूशन का जो मिक्सचर बनता है, मान लो यहाँ पे एक नॉन वोलेटाइल सोल्यूट है, नॉन वोलेटाइल और वोलेटाइल सॉल्वेंट है। तो जब इसके, इस पे जब प्रेशर, <clears throat> इस पे जब प्रेशर, इसका जब पार्शियल प्रेशर होगा तो यहाँ पे हमने प्रीवियस क्लास में बताया कि इस पे नॉन वोलेटाइल सोल्यूट का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, बल्कि यहाँ जो पार्शियल प्रेशर बनेगा वो सिर्फ, वो सिर्फ किसका बनेगा, जो वोलेटाइल चीज़ है उसी का ही बनेगा। मतलब यहाँ पे सिर्फ सॉल्वेंट का, हमारा सॉल्वेंट की वजह से जो पार्शियल प्रेशर होगा वही है। यहाँ पे हम इसी बारे में बात कर रहे हैं कि जो दो मतलब बाइनरी सोल्यूशन जो बना, एक क्या एक सोल्यूट का जो बाइनरी सोल्यूशन हमारे पास है उसमें हमारा एक सोल्यूट है, दूसरा सॉल्वेंट है प्लस सॉल्वेंट, ये दोनों हमें एक बाइनरी सोल्यूशन बना के देगा। वो ये बाइनरी सोल्यूशन में एक बात ये है कि इस बाइनरी सोल्यूशन में जो सोल्यूट का जो पार्ट है, जो सोल्यूट वाला पार्ट है वो नॉन वोलेटाइल है और जो सॉल्वेंट है वो वोलेटाइल है। तो जो पार्शियल प्रेशर इसकी वजह से बनेगा या इस टोटल सोल्यूशन की वजह से जो पार्शियल प्रेशर बनेगा उसमें सिर्फ सॉल्वेंट का ही कंट्रीब्यूशन होगा। सॉल्वेंट का ही कंट्रीब्यूशन क्यों होगा? क्योंकि हमारा जो सोल्यूट है वो हमारा नॉन वोलेटाइल सोल्यूट है।
अब जब हम जब हम यहाँ पे मान लेते हैं कि नॉन वोलेटाइल हमारा सोल्यूट है और हमारा सॉल्वेंट वोलेटाइल है, तो हमने यहाँ मानना, यहाँ पे माना कि एक्स ए जो एक्स है, एक्स ए है हमारा mole fraction of A, mole fraction of the solvent, और एक्स बी हमने माना mole fraction of solute, solute. यहाँ पे हमारा सॉल्वेंट हमारा वोलेटाइल है, सॉल्यूट हमारा नॉन वोलेटाइल है। ये हमारा पी, पी हमने मारा partial pressure of solution of the total solution, partial pressure of the total solution, और P A, P A not हमने माना partial pressure of the pure solvent. Partial pressure of the pure solvent हमेशा ज़्यादा होता है सोल्यूशन से, या सोल्यूशन पार्शियल प्रेशर का, पार्शियल प्रेशर जो सॉल्वेंट का होगा वो ज़्यादा होगा, क्योंकि सोल्यूशन में हमारा सल्यूट भी है जिसकी वजह से पार्शियल प्रेशर कम हो जाएगी सल्यूट, सल्यूट की वजह से। यहाँ पे partial pressure of pure solvent में हमारा सिर्फ सॉल्वेंट ही है जिसका, जिस, जिसका पार्शियल प्रेशर हमेशा ज़्यादा होगा एज़ कंपेयर टू सोल्यूशन। ये एक पॉइंट है नोट करने वाली। अब हमारा इस टाइप ऑफ सोल्यूशन में जहाँ पे एक सल्यूट और सॉल्वेंट, सल्यूट हमारा नॉन वोलेटाइल है और सॉल्वेंट हमारा वोलेटाइल है, इस टाइप ऑफ सोल्यूशन में हमारा जो पार्शियल प्रेशर पी बराबर होगा वो पार्शियल प्रेशर ऑफ the क्या होगा, सोल्यूशन ऑफ the solvent की वजह से होगा। जो पार्शियल, पार्शियल प्रेशर होगा, जो पार्शियल प्रेशर होगा वो partial pressure of the solvent की वजह से ही होगा, या सोल्यूशन की वजह से, जो मतलब सॉल्वेंट की वजह से, सॉल्वेंट हमारा है, सॉल्वेंट की वजह से जो पार्शियल प्रेशर जितना है उस पर पार्शियल प्रेशर बनेगा वो सिर्फ हमारा सॉल्वेंट की वजह से होगा। लेकिन हमारा एक और राउल्ट्स लॉ क्या कहता है, राउल्ट्स लॉ हमारा कहता है कि जो पार्शियल प्रेशर होता है वो pure component, partial pressure of the pure component और मोल फ्रैक्शन के बराबर होता है, हैं। तो यहाँ से तो, तो हम हेंस ये कह सकते हैं कि जो पार्शियल प्रेशर पी बराबर होता है वो होता है P A pure component into mole fraction of A. ठीक, अब यहाँ पे, यहाँ पे हमारा ये पता है जो एक्स ए है वो हमारा एक्स के, एक्स ए की वैल्यू हमारा वन से कम ही होगा, वन से कम होगा। क्यों वन से कम होगा? क्योंकि X A mole fraction of कोई मोल, कोई बाइनरी सोल्यूशन का मोल फ्रैक्शन जो होता है वो हमेशा वन के बराबर होता है, तो इन दोनों का सम वन के बराबर होता है, तो एक्स के, एक्स ए की जो वैल्यू होगी वन से कम ही होगी, इसीलिए यहाँ पे एक्स, इसलिए अब इसी के बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि vapour pressure of the solution, जो वो सोल्यूशन का वेपर प्रेशर होगा, vapour pressure of the solution होगा, जो vapour pressure, vapour pressure of the solution होगा P A is always, P A जो हमेशा कम होगा, लेस देन होगा, हमेशा लेस देन होगा partial pressure of the pure component, pure solvent, partial pressure of the, sorry, partial pressure of the pure solvent, partial pressure of the जो सोल्यूशन, अगर हमारा मोल फ्रैक्शन कम है, एक से कम है, तो हमें इसका ये मतलब बनता है, यहाँ से हम ये पता कर सकते हैं कि partial pressure of the solution, जो सोल्यूशन का जो पार्शियल प्रेशर होगा वो हमेशा कम होगा partial pressure of the pure component. यहाँ से हम ये पता कर सकते हैं, हमें यही पता चलता है।
अब यहाँ से हमारा जो चेंज इन पार्शियल प्रेशर होगा, मतलब पार्शियल प्रेशर जो हमारा जो change in partial pressure of the component किसके बराबर होगा, pure component, partial pressure of the pure component minus partial pressure of the partial pressure of solvent, pure, pure solvent और partial pressure of the solution. Partial pressure of pure, ये प्योर हमारा सॉल्वेंट है minus partial pressure of solvent. लेकिन हमें यहाँ पे change in partial pressure of, change in partial pressure of A is equal to किसके बराबर, पी ए हमारा किसके बराबर है, पी ए हमारा बराबर है P A naught X A. ये राउल्ट्स लॉ के बेसिस पे हमने जैसे कि पार्शियल प्रेशर ऑफ कोई कंपोनेंट हमने पिछले वाले स्लाइड में बताया कि पार्शियल प्रेशर ऑफ कोई किसी कंपोनेंट का बराबर होता है partial pressure of the pure component mole fraction of A. और यहाँ से एक्स ए की जगह यहाँ से हम पी ए नॉट और पी ए नॉट यहाँ से कॉमन ले सकते हैं। यहाँ इस वाले इक्वेशन में, सॉरी इस वाले इक्वेशन में जैसे आप देख लोगे तो यहाँ P A naught pure partial pressure of the pure component हम यहाँ से दोनों से कॉमन लेंगे तो वहाँ वन माइनस एक्स ए आएगा और वहाँ यहाँ वन माइनस एक्स ए की जगह यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, और वन माइनस एक्स ए हमारा किसके बराबर होता है, वो एक्स बी के बराबर होता है। X A plus X B equal to one. वहाँ से हम वैल्यू कैलकुलेट करके यहाँ पे हमारा किसके बराबर हुआ, change in partial pressure of component is equal to किसके बराबर, one minus X A X B के बराबर हुआ। अब यहाँ से <clears throat> यहाँ में यहाँ से एक्स बी की वैल्यू, यहाँ से एक्स बी की वैल्यू हम निकाल सकते हैं इस, इस वाली केश, इस वाली इक्वेशन से। X B is equal to X B किस बराबर आया, एक्स बी हमारा मोल फ्रैक्शन ऑफ बी बराबर है change in partial pressure of the component divide by pure component P A, ये हमारा आया एक्स बी। अब यहाँ से हम कह सकते हैं, अब ऊपर वाली इक्वेशन में जब आप देखोगे तो ये वाला, ये वाला जो टर्म है X P A change in partial pressure पे हमारा चेंज इन पार्शियल प्रेशर पे हमारा किस बार के, कौन सा किसके बराबर होता है, partial pressure of the component pure component minus partial pressure of, of the solvent pure मतलब partial pressure of pure solvent minus partial pressure of solution divided by हमारे ऊपर नीचे partial pressure of the component pure component is equal to X B. ये हमारा डिराइवेशन है, हमारा ये हमारा जो डिराइवेशन आया है ये, ये, ये हमारा डिराइवेशन है, ये लोअरिंग इन वेपर प्रेशर है, ये एक Colligative Properties है। Colligative Properties क्यों है, क्योंकि ये एक्स बी, एक्स बी हमारा क्या है, एक्स बी हमारा मोल फ्रैक्शन है, मोल फ्रैक्शन है, क्योंकि ये कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता, नेचर पे डिपेंड नहीं करता, बल्कि ये number of moles, molecular number of moles, molar mass पे डिपेंड करता है कि इस मोल, मोल इसका कितना मोलर मास है। अगर हम इस <clears throat> दस हम ये पी, ये जो यहाँ पे जो P A naught minus P A है, ये हमें, ये हमारा है difference in vapour pressure of pure solvent, ये प्योर है, pure solvent minus the solution, ये, और ये पी ए माइनस, ये एक्स बी है हमारा mole fraction of, mole fraction of B, और ये जो रिलेशन है P A naught minus P A upon P A naught, ये रिलेशन हमें relative lowering of vapour pressure बताता है। हमें इस, इस हमारे ये इस इक्वेशन से हमें ये पता चलता है कि relative lowering of vapour pressure सिर्फ एक Colligative Properties है। क्यों है? क्योंकि ये सिर्फ नंबर ऑफ मोल्स या फ्रैक मॉलिक्यूलर मोलर मास पे डिपेंड करता है। एक्स, एक्स भी हमारा मोल फ्रैक्शन है, इसीलिए ये, इसीलिए लोअरिंग इन वेपर प्रेशर एक Colligative Property है। इसी के बेसिस पे, मतलब इसी Colligative Property के बेस पे हम जो relative lowering of vapour pressure है, उसी के बेसिस पे हम किसी मॉलिक्यूल का जो है <coughs> मॉलिक्यूलर <coughs> मोलर मास निकाल सकते हैं। किसी मॉलिक्यूल का हम मोलर मास निकाल सकते हैं इसी इसी इक्वेशन से, इसी सॉरी इसी इक्वेशन से हम किसी मॉलिक्यूल का मोलर मास निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं आप देखिए, सपोज हमने मान लिया कि सपोज हमने मान लिया कि किसी आ, किसी सॉल्वेंट का या किसी सॉल्यूट का वेट डब्ल्यू ए हो, डब्ल्यू बी है। मान लो यहाँ पे डब्ल्यू ए हमने माना है वेट ऑफ सॉल्वेंट, सॉल्वेंट का वेट है, डब्ल्यू बी माना है हमने वेट ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट का वेट है, ठीक। और इसी तरह करस्पॉन्डिंगली एम ए, एम ए हमारा मॉलिक्यूलर मास है सॉल्यूट सॉल्वेंट का, और एम बी है मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट का, सॉल्यूट का, और ये सॉल्वेंट का मॉलिक्यूलर मास है। अभी अब जब हम मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करते हैं तो मोल फ्रैक्शन कैसे कैलकुलेट करेंगे? मोल फ्रैक्शन होता है नंबर ऑफ मोल फ्रैक्शन को हम एक्स से डिनोट करते हैं, एक्स बी या एक्स ए या X A mole fraction of A या एक्स बी कैसे कैलकुलेट करेंगे? Number of moles of A उस कितना मोल्स है डिवाइड बाय टोटल सोल्यूशन में उसका क्या है, N A plus N B. N A total solution में उस चीज़ का कितना मोल है उसको हम ऐसे कैलकुलेट करेंगे, मोल ऐसे करते हैं मोल फ्रैक्शन, जैसे कि mole fraction of B, mole fraction of की in number of moles of B divide by number of moles of A plus number of moles of B, ये टोटल सोल्यूशन में उस चीज़ का कितना उस चीज़ का कितना पार्ट है उसी को हम कहेंगे मोल फ्रैक्शन। अब जब यहाँ से हम मोल फ्रैक्शन ने कैलकुलेट, अब यहाँ पे जब हमने मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट किया तो ये N B number of moles कैसे कैलकुलेट करेंगे, number of moles, number of moles कैसे कैलकुलेट करेंगे, number of moles equal to mass upon molar mass, mass upon molar mass, mass mass मतलब weight, mass weight upon W A upon M A, molar mass, weight upon molar mass, weight उस कंपोनेंट का वेट कितना गिवन वेट है उसका डिवाइड में मोलर मास, ऐसे हम कैलकुलेट करेंगे एन बी और एन ए। जब हम इस एक्स बी में, जब हम एक्स, एक्स बी को जैसे कि हमने mole fraction of B calculate किया यहाँ इन सबसे, तो एक्स बी, एक्स बी की जगह हमने कल एक्स बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, एक्स बी M B whole divided by N B. X B का क्या मतलब, एक्स बी का फॉर्मूला क्या है मोल फ्रैक्शन का, कि number of moles of B कितना है डिवाइडेड बाय टोटल सोल्यूशन में उसका कितना है। एन बी मतलब एक्स बी का जो मोल, यहाँ पे देखिए mole fraction of B, mole fraction कैसे कैलकुलेट करते हैं, N B upon N B upon N A plus N B, ठीक। तो एन बी हमने यहाँ से एन बी निकालना है, एन ए भी निकालना है, तो हमने यहाँ एन बी निकाला और एन ए निकाला। तो हमने एक्स बी की जगह एन बी, एन बी हमारा क्या है, W A W weight N W A upon M B upon W B upon W B. यहाँ से यहाँ पे थोड़ा ये ये एम बी नहीं है, ये एम ए है, सॉरी सॉरी, यहाँ पे देख लीजिए, जब यहाँ मैंने given weight upon molar weight of A, A component है यहाँ, सॉरी, तो यहाँ एक्स बी बराबर हुआ है W A upon W B divide by total solution M B, मतलब टोटल टोटल मोल फ्रैक्शन कितना, उतना टोटल सोल्यूशन में कितना है, W B upon M B upon W upon M A. तो यहाँ से जब हमने कहा कि मोल फ्रैक्शन ऑफ जो जो सोल्यूट है वो बहुत कम है, वो बहुत कम है ना as compare to as compare to solvent, क्योंकि यहाँ एम बी सॉल्यूट है, वोलेटाइल भी नहीं है, इसकी वजह से हमारा कोई कंट्रीब्यूशन है नहीं। तो इसके कंट्रीब्यूशन ना होने के कारण हम इसको यहाँ नेगलेक्ट कर देते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं किसको, नेगलेक्ट कर देते हैं हम यहाँ डब्ल्यू बी और एम बी को। तो नेगलेक्ट करने पे हमारा जो टोटल सोल्यूशन आएगा वो हम नेगलेक्ट, यहाँ पे इस चीज़ को अगर हम नेगलेक्ट कर दें, इसको नेगलेक्ट करें क्योंकि इसका कंट्रीब्यूशन इतना ज़्यादा है नहीं, एक तो नॉन वोलेटाइल है, इसको अगर नेगलेक्ट कर दें तो हम W A upon M A लिख सकते हैं इसको। देयरफॉर एक्स बी की जगह हम W B upon M B, W A upon M A, यहाँ W B upon M B whole divided by W A upon M A लिख सकते हैं, M A molar mass of A. अब इसको जब हम रिवर्स करेंगे W B upon W M B, ठीक, तो इसको रिवर्स जब ये ऊपर मल्टीपल में चला जाएगा तो ये M A upon M A upon क्या, W A, M A upon W A, ये हमारा जो ये हमारा इक्वेशन आया एक्स बी का इक्वेशन। अब जब इस इक्वेशन को एक्स बी इक्वेशन को इक्वेशन को जब हम अपने जो जब हम इस इक्वेशन जब हम इस जो इक्वेशन हमारे पास आया, जब हम एलिवेशन जब हम इस इक्वेशन को lowering lowering in vapour pressure वाले इक्वेशन में डाल दें, जिस जो इक्वेशन हमारा था P A naught minus P A upon whole divide by P A naught is equal to X B, और एक्स बी की जगह हमारा ये वैल्यू पुट कर दें तो यहाँ से हम एम ए कलेक्ट कर सकते हैं, एम बी कलेक्ट कर सकते हैं, डब्ल्यू बी कलेक्ट कर सकते हैं या डब्ल्यू ए कलेक्ट कर सकते हैं। किसी भी किसी यहाँ पे गिविंग कंपोनेंट जितना है उनमें से हम किसी का वैल्यू या डब्ल्यू बी Weight of B M A molar mass molar mass तो ये हमारा है, मोलर मास ऑफ बी हम कैलकुलेट कर सकते हैं, molar mass of A calculate कर सकते हैं। इस ये रिएक्शन है, ये रिएक्शन जो है, ये जो हमने नीचे डिराइव नीचे आपको लिखा है, ये रिएक्शन हमें बताता है कि हम कैसे कैसे किसी का मास नंबर हम यहाँ से निकाल सकते हैं, मोलर मास निकाल सकते हैं, molar mass of A, molar mass of B निकाल सकते हैं। ये होता है एक टेक्निक, यही टेक्निक होता है जिसमें जिसके जिसके यही टेक्निक के बेसिस पे, यही टेक्निक होता है जिसके बेसिस पे हम किसी determination of molar mass determination कर सकते हैं एक Colligative Properties से। होप आप लोगों को समझ में आया हो तो नहीं आया हो, और ऑनलाइन सेशन में हम एक बार फिर से डिस्कस करेंगे इस चीज़ को, तब आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा।